हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Astoguru चैनल पर। मैं आपके लिए लेकर आया हूं tarot with Krishna का एक बिल्कुल नया एपिसोड और आज के लिए मैंने जो टॉपिक चूज किया है वो आपके भाग्य से जुड़ा है, यानी कि what is in your fate, आपके भाग्य में क्या लिखा हुआ है। आज तीन पाइल्स मैंने तैयार की हैं, जैसा कि हर बार करता हूं, तीन पाइल्स ही लेता हूं, ऑरेंज, ब्लू और येलो। आपका जिसके साथ पहला कनेक्शन फील होता है, जिस कलर को आप सबसे पहले चूज करते हैं या आपका मन, आपका दिल जिस कलर की ओर सबसे पहले जाता है, उसे आप अपनी पाइल बना लें, वो आपकी पाइल होगी। डिस्क्रिप्शन में हमने टाइम स्टैम्प दे दिए हैं, टाइम स्टैम्प डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट सेक्शन में भी लिख दिए हैं। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर जुड़े हैं तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि जब आप लोग सब्सक्राइब करते हैं तो इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है और नए नए वीडियोस, नए नए टॉपिक्स पर लाने के लिए अंदर से एक इंट्यूशन, एक मोटिवेशन भी आता है। तो दोस्तों, अब मिलते हैं आपकी पाइल में और देखते हैं कि आपकी किस्मत में क्या लिखा हुआ है। हेलो पाइल नंबर वन, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। अगर आपने ऑरेंज कलर चूज किया था तो आपकी Pile 1 है और Pile 1 के लिए अब हम रीडिंग शुरू करेंगे। तो देखते हैं आपके भाग्य में क्या लिखा हुआ है, किस्मत आपकी क्या कहती है, आपका भाग्य कब चमकेगा और किस्मत कब से आपका साथ देना शुरू करेगी, और साथ साथ टैरो के गाइडेंस क्या है कि आपको अपनी किस्मत का सपोर्ट पाने के लिए क्या करना चाहिए। तो Pile नंबर 1 आपके लिए मेरे पास जो पहला कार्ड आया है यह है टेन ऑफ द पेंटिकल्स का, पेंटिकल हाउस का कार्ड नंबर टेंथ कार्ड है और ये आपके लिए फर्स्ट पर आ गया, जो कि अच्छी बात नहीं है। दूसरा कार्ड आपके लिए आया हुआ है फोर ऑफ द पेंटिकल्स, बिल्कुल मजेदार हो गया ये तो भाई, पेंटिकल ही पेंटिकल्स आ रहे हैं आपके लिए। तीसरा भी पेंटिकल हाउस से सेवन ऑफ द पेंटिकल्स, ये अद्भुत हो गया, अब ये पेंटिकल ना आ जाए। ये है किंग ऑफ द वॉन्ड्स। खैर किंग ऑफ द वॉन्ड्स को देखकर काफी खुशी हुई मुझे। और आखिरी कार्ड आया है द फूल, मेरा फेवरेट, सबसे पावरफुल तीन कार्ड्स में से एक। तो Pile नंबर 1 आपके लिए जो स्प्रेडिंग आई है ये बहुत बढ़िया आई है। एक्चुअली कॉम्बिनेशन शुरुआत में थोड़ा सा मुझे ऑकवर्ड लग रहा था, लेकिन अब जैसे इंटरप्रिटेशन आनी शुरू हो रही है और ये जो बताना शुरू कर रहे हैं ये बड़ी बढ़िया बात है। Pile नंबर 1 आपको याद होगा कि आप अपनी जिंदगी में, मतलब याद होगा का मतलब आपके पास्ट में काफी सारे ऐसे भी मौके आए हैं जब आप बहुत सक्सेस हो सकते थे और कई मौके आपने छोड़े हैं, गंवाए हैं, अपने हाथों से फिसलने भी दिए हैं। कई बार आप हेजिटेट हुए, कई बार आप डर गए और आपने उस डर की वजह से, हेजिटेशन कहें इसकी वजह से या इसकी वजह से कि आप बहुत ज्यादा इनसिक्योर थे, आपने उन मौकों को हाथ से जाने दिया, अपनी आंख के सामने से निकलने दिया।
अभी बीते कुछ समय पहले की बात करें, ये चूंकि टाइमलेस रीडिंग है तो जब से आप इसको देख रहे हैं यहां से छह महीने आठ महीने पीछे का सिनेरियो ले लें। उस टाइम में आपने अपने जीवन में कुछ एक ऐसा डिसीजन गलत भी लिया है जिसकी वजह से आज भी आपको थोड़ा सा पछतावा तो है कि वो डिसीजन अगर आपने समय पर सही लिया होता तो आज कुछ और होता, लेकिन प्रेजेंट जो कंडीशन है पाइल वन वो आपके लिए इतनी बुरी नहीं है। अभी भी आप एक सेटिस्फैक्ट्री मोड में हैं, आपको लगता है कि आपकी लाइफ में सब कुछ आपके हिसाब से मैनेज हो सकती है, लोग आपकी मदद करेंगे, फैमिली फ्रेंड्स आपको सपोर्ट करेंगे क्योंकि उनका सपोर्ट आपकी लाइफ में काफी ज्यादा रहा है, और आपको लगता है कि आप इस समय एक ऐसी पोजीशन पर हैं जहां से आगे कितना जाएं, कैसे जाएं और कहां जाएं ये आपको एग्जैक्टली पता नहीं है, इसलिए कुछ भी करके आप वर्तमान स्थिति को बनाए रखने की पुरजोर कोशिश में हैं। आपकी कोशिश सही है, आपका ये प्लान भी बिल्कुल अच्छा है, लेकिन आपको इस बात की भी चिंता करनी चाहिए कि सोशल लाइफ से सब कुछ नहीं मिलता, हर एक की रिस्पेक्ट भी आपको हमेशा खुश नहीं रख सकती है। लोग आपकी कितनी भी तारीफ कितनी भी वाहवाही करें, लेकिन अगर आपके हाथ में पैसे कम आ रहे हैं तो ये सारी तारीफ सारी वाहवाही धरी की धरी रह जाएगी। और प्रेजेंट में सब कुछ अच्छा होते हुए भी धन की जिस समस्या से आप दो चार हैं या धन की कमी जो आपके जीवन में अभी बनी हुई है, ये आपको कहीं ना कहीं परेशान कर रही है। सेटिस्फैक्ट्री मोड में है, सब कुछ ठीक चल रहा है, धन को हटा दें तो किसी प्रकार की समस्या ज्यादा आपकी लाइफ में दिख नहीं रही है। यहां मैं बता दूं कि आज की रीडिंग में लव अफेयर्स, मैरिज और आपके जो कनेक्शंस हैं, रिलेशन हैं, उनके बारे में बातचीत नहीं कर रहा हूं, तो उनको ना जोड़ें यहां पर, यानी कि वो सब चीजें साइड में रख लें तो आपकी लाइफ में अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। आज की लाइफ को आप कैरियर से जोड़ सकते हैं, अपने जीवन में धन का जो स्तर है उससे भी जोड़ सकते हैं, और आप लाइफ में कितना खुश रहेंगे, फैमिली को कितना दे पाएंगे, समाज को कितना दे पाएंगे, फैमिली और सोसाइटी से कितना ले पाएंगे, कितना खींच पाएंगे, इन सब चीजों पर भी ये डिपेंड करेगा। तो प्रेजेंट कंडीशन सेटिस्फैक्ट्री तो है, लेकिन कहीं पर एक चीज बनी है कि धन की वो कमी भी पूरी होनी चाहिए। और आपके लिए गाइडेंस जो सबसे स्ट्रांग आई है, उस गाइडेंस की अगर मैं बात करूं तो वो है सबसे पहली तो कि अपने ऊपर भरोसा करें, और दूसरी ये कि रिस्क लेना शुरू कर दें। अब रिस्क लेने का ये मतलब नहीं है कि आप कहीं ऐसी जगह से छलांग लगा दें जहां पर बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, या किसी ऐसी चीज में इन्वॉल्व हो जाएं जो आपका ना तो क्राइटेरिया है ना जिसके बारे में आपको कुछ पता है। रिस्क लेने का मतलब है कि अपने जाने पहचाने फील्ड्स में आपकी जो जानी समझी जगह है, मान लें आप जॉब करते हैं और एक नई जॉब लें या ना लें इसके पेशो पेश में है, तो आपको बिल्कुल वहां रिस्क लेने की जरूरत है। आप बिजनेस में हैं, बिजनेस में कुछ नया करना चाहते हैं, आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि ये नया फायदेमंद होगा या नहीं होगा, तो यहां भी रिस्क ले सकते हैं। और जॉब में भी अगर बाई चांस आप डिपार्टमेंट चेंज करना चाहते हैं, अपना पूरा प्रोफेशनल जो आपका बैकग्राउंड है उसके बिल्कुल अगेंस्ट जाकर कुछ करना चाहते हैं, आपको लगता है कि आप कर लेंगे लेकिन डाउटफुल हैं कि कितना सक्सीड होंगे, तो ये रिस्क आपको लेने की जरूरत है। लेकिन कितनी जरूरत है ये जेन कार्ड से देखूंगा और तब मैं आपको बताऊंगा कि उस रिस्क पर आपको कितना डिपेंड होना चाहिए। यानी कि आज की जो ये Fate रीडिंग है, जैसे पहले मैं रीडिंग करता था आपने देखे होंगे, तो जेन कार्ड से जो भी कार्ड निकालता था वो इन पांचों के साथ इंटरकनेक्ट होकर के बताते थे। लेकिन आज की रीडिंग में जेन कार्ड से जो पांच कार्ड्स निकालूंगा वो आपके फ्यूचर से ही इंटरकनेक्ट होकर के फ्यूचर में आपको क्या-क्या करना चाहिए उसकी गाइडेंस देंगे। आपके पास्ट को अब देखना बंद करूंगा क्योंकि उसका आपके भाग्य से, मतलब जो आज और फ्यूचर में बनेगा उससे कोई लेना देना तो है नहीं, तो मुझे लगता है टाइम खराब नहीं करना चाहिए आपका भी, तो इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा आप। <laughs> तो जेन कार्ड भी मैंने शफल कर लिए हैं और इसमें से देखते हैं कि क्या आता है। पहला कार्ड आपके लिए आया है लेजीनेस का। ये बड़ा मजेदार कार्ड है, इसकी जो इंटरप्रिटेशन है वो बहुत ही अद्भुत और अच्छी होती है। मैं ये चार कार्ड्स बंद कर देता हूं, इसको मैं सिग्निफिकेटर की तरह यहां यूज करता हूं और जेन कार्ड्स को इधर रखता हूं, तब ये बढ़िया चलेगा। दूसरा कार्ड मेरे पास आया है आइसोलेशन का, ये भी अच्छा कार्ड है। आप कोई भी थिंकिंग अपने माइंड में ना लाएं, कार्ड्स की जो मीनिंग है या जो इनके ऊपर इमेज बनी है उसकी इंटरप्रिटेशन मैं आपको बताऊंगा। तीसरा है गिल्ट। ये तीन के तीन जो कार्ड आए हैं ये बड़े ही बढ़िया, बड़े पॉजिटिव अप्रोच के साथ आए हैं। हालांकि इन तीनों का जो एक you know general meaning है वो बिल्कुल डिफरेंट है, जिस तरह की ये इंफॉर्मेशन मुझे दे रहे हैं। चौथा आया है एक्सपीरियंसिंग। पांचवा कार्ड देखते हैं क्या आएगा, मुझे इसका थोड़ा सा सस्पेंसिव लग रहा है। जी हाँ, ये आ गया है क्रिएटिविटी। अब जिस तरह से ये स्प्रेडिंग पांच कार्ड्स की जेन से आई है ये बिल्कुल मैच करती हुई है, जिस तरह का गाइडेंस इनको देना चाहिए बिल्कुल उसी सीक्वेंस में ये आए हैं। सीक्वेंस समझते हैं ना, स्टेप बाय स्टेप आपको कहाँ जाना चाहिए, कैसे जाना चाहिए, ये सब एक तरीके से उसी को फॉलो कर रहे हैं। तो सबसे पहले आप समझना शुरू करें कि आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने की बहुत घोर आवश्यकता है, जोर से जरूरत है। आप इस समय अपने कंफर्ट जोन में इतना फंस गए हैं कि आपको लगता है कि अरे भैया सब ठीक है, चल रहा है जो चल रहा है, चलते घोड़े को चाबुक मत मारो। ये जो कहावत है ये कभी-कभी काम आती है, लेकिन अब अगर आप चाहते हैं कि किस्मत आपका साथ दे तो आपके काम नहीं आएगी। चलिए मैं एक और चीज आपको किस्मत के बारे में बता देता हूं कार्ड से अलग, ताकि आपके लिए हेल्प हो जाए, आप समझ जाएं कि किस्मत का इस्तेमाल कैसे करना है। असल में हमारी जो दुनिया है, हमारा जो देश है या जो हमारी सोसाइटी है, इसमें किस्मत खुलने का मतलब या भाग्योदय होने का मतलब ये माना जाता है कि किसी की किस्मत अगर उसका साथ देगी तो किस्मत एक हुक लगाकर उस पर्सन को ऊपर लेकर जाएगी, ऊपर मतलब आगे ले जाएगी। लोग जाते हैं एस्ट्रोलॉजर्स के पास, एस्ट्रोलॉजर्स कुंडली देखते हैं या कार्ड देखते हैं, कहते हैं अरे आपका तो बस भाग्योदय होने वाला है। और उस बेचारे को समझ में नहीं आता कि भाग्योदय होने वाला है या भाग्योदय का समय चल रहा है, तो फिर कुछ हो क्यों नहीं रहा है।
वो परेशान क्यों है, लाइफ में आगे क्यों नहीं जा रहा है। तो होता एक्चुअली ये है कि किस्मत खुलने का मतलब ये नहीं होता किस्मत आपको उठाकर ले जाएगी। इसकी मीनिंग ये है कि किस्मत अब आपके पीछे धक्का लगाना शुरू कर रही है। इसको ऐसे समझें कि आप एक ट्रेन है और किस्मत दूसरी ट्रेन है, आपकी ट्रेन रुकी है, दूसरी ट्रेन ने आपको धक्का लगाना शुरू किया, तो दूसरी ट्रेन को तो एक्चुअली पता ही नहीं ना कि आगे की पटरी किस ओर जाएगी, वो तो सिर्फ धक्का लगा रही है। आप अगर सही ट्रैक पर हैं तो सही ट्रैक पे चले जाएंगे, गलत ट्रैक पे है तो गलत ट्रैक पे चले जाएंगे। तो बिल्कुल यही होता है। पहला चीज, जब आपका भाग्योदय हो या जब आपको लगता हो कि अब किसी ने आपको बताया कि किस्मत अच्छी होने वाली है, तो माइंड को पॉजिटिव कर लें, क्योंकि अगर आप निगेटिविटी में आ गए तो किस्मत निगेटिविटी में भी धक्का लगा देगी और निगेटिव चीजें बढ़ती चली जाएंगी। आपने देखा होगा कभी-कभी बहुत बुरे लोग बहुत आगे निकल जाते हैं। उसका रीजन ये होता है कि उनकी बुराई में भी किस्मत उनका साथ देती चली जा रही है और वो निकलते चले जा रहे हैं। बहुत अच्छे लोग भी आगे निकल जाते हैं, क्यों? क्योंकि उनकी अच्छाई में उनका किस्मत साथ दे रही, वो आगे निकलते चले जाते हैं। तो आपको यही करना है, पहले अपना माइंड क्लियर करिए, पॉजिटिविटी रखिए, नकारात्मक बातें सोचनी बंद करिए ताकि किस्मत सपोर्ट करे। अब जैसा कि मैं आपको बता रहा था, सबसे पहले तो आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलने की जरूरत है। और अगर आपको यह कभी लगता हो कि आप अपने माइंड के एकदम गुलाम बन गए हैं और आपका दिमाग आपको ना तो कंफर्ट जोन से बाहर निकलने देता है, ना आपका दिमाग आपको आगे बढ़ने की योजनाएं बनाने देता है, ना आपका दिमाग आपको मोटिवेट रख पाता है, ना आपका माइंड आपको इस बात के लिए जरा सा भी प्रेरित करता है कि आप अपने जॉब या अपने बिजनेस में और ज्यादा सक्सेस पा सकते हैं, इसके लिए मेहनत करनी होगी। दिमाग कहता है भैया चुपचाप बैठे रहो, पड़े रहो जहां हो और एकदम एंजॉय मोड में रहो। अगर ऐसा लगता है कि ये चीजें हैं तो आपको एक चीज जरूर जान लेनी चाहिए कि हर एक चीज को तोड़ा भी जा सकता है, मोड़ा भी जा सकता है। ये एक ऐसी चीज है जो आपको समझने की जरूरत है। यानी कि अगर आप अपने आप को थोड़ा सा मोल्ड करने की कोशिश करेंगे और अपने माइंड के अगेंस्ट जाने की कोशिश करेंगे तो माइंड बहुत जोर से आपके साथ लड़ना शुरू कर देगा। आप एक विचार अपने माइंड को भेजेंगे, वो दस विचार वापस करेगा। आपको यहां पर अपने आप में थोड़ा सा ध्यान ये देना होगा कि आप अपने आप को कंफर्ट जोन से कैसे निकालें। शुरुआत कैसे करेंगे? छोटी-छोटी चीजों से करें। जैसे मान लेते हैं कि डेली के रूटीन में आपका कोई एक सेट प्लान है कि आप इस निश्चित समय पर कॉफी पीते हैं या चाय पीते हैं, उस निश्चित समय को थोड़ा सा परिवर्तित कर दीजिए। लंच के टाइम को थोड़ा सा आगे या पीछे कर दीजिए, सोने के टाइम को अप या डाउन कर दीजिए, जागने के टाइम को पहले या देर में कर दीजिए। अगर आप सुबह पांच बजे उठते हैं तो छह बजे उठने लगिए, और अगर आप सुबह आठ बजे नौ बजे सोकर उठते हैं तो छह बजे उठना शुरू कर दीजिए। जैसे ही आप अपनी पूरी दिनचर्या को, यानी कि जो आपका डेली रूटीन है, इसको थोड़ा सा एबनॉर्मल करते हैं, इनडिसिप्लिन अभी तो जो आपका <laughs> ये मजेदार है, मैं जो बताने जा रहा हूं, आपका जो रूटीन चल रहा है आपको पता है कि ये डिसिप्लिन में नहीं है, लेकिन आपके माइंड ने इसे डिसिप्लिन बना रखा है, तो उसके लिए ये डिसिप्लिन है और अब आपको उसके डिसिप्लिन को इनडिसिप्लिन में कन्वर्ट करना है। जैसे ही आप इनडिसिप्लिन में लाते हैं, माइंड तुरंत रेजिस्ट करना शुरू करेगा और तुरंत ही अपने आप को सिक्योर मोड में लाएगा और यहीं से शुरुआत होगी आपके कंफर्ट जोन से निकलने की। छोटी-छोटी चीजें करेंगे, बड़े-बड़े इंपैक्ट्स देखने को मिलेंगे आपको। इसमें तीन चार दिन के अंदर ही, जी हाँ मैं महीना कहने वाला था लेकिन ये कहते हैं कि तीन चार दिन के अंदर ही आनंद आने लगेगा और आप कुछ नया करने के लिए उत्सुकता अंदर से महसूस करेंगे। और जैसे ही नया करने के लिए उत्सुकता अंदर से महसूस करें, आगे बढ़ें, लाइफ को एंजॉय भी करें और छोटे-छोटे रिस्क लेकर के आगे बढ़ के अपनी किस्मत का फायदा उठाने की कोशिश करें। एक तरीके से यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा पाइल नंबर वन कि आपकी किस्मत का अच्छा समय ये चल रहा है, आपको जरूरत है उसे सही तरीके से इस्तेमाल करने की। और बता दूं आपको कि आप ये भी जानना चाहेंगे टाइमलाइन कि ये अच्छा समय जो अब चल रहा है ये कब तक चलता रहेगा, यानी किस्मत कब तक धक्का देती रहेगी, उसके पीछे वाले इंजन का ऑयल खत्म कब तक नहीं होगा। जी हाँ, तो ये आ, बहुत बढ़िया फाइव ऑफ द कप्स आए हैं और जो बता रहे हैं ये मजेदार भी है। फाइव ऑफ द कप्स ये हम आमतौर पे जो है डिप्रेशन वाली कंडीशंस या पीछे हटने वाली कंडीशंस को बताते हैं, लेकिन आज ये टाइमलाइन के मामले में बड़ी ही रोचक और मनोरंजक बात लेकर के आए हैं। ये कहते हैं कि अगर आप अपने आप को इस कंफर्ट जोन से बाहर निकाल लेते हैं तो आपके लिए दो साल बड़े बढ़िया होंगे और अगले तीन साल थोड़े क्रिटिकल लेकिन आपके फायदे के होंगे। यानी क्रिटिकल का मतलब वो थोड़ा मुश्किल होंगे अगले तीन साल, दो साल के बाद वाले अगले तीन साल, लेकिन उसमें भी अगर आपने अपने आप को थोड़ा सा पुश करे रखा, धक्का खुद को लगाए रखा, तो वो तीन साल भी आपके फेवर के होंगे। लेकिन अगर आपने अपने आप को इस कंफर्ट जोन से बाहर नहीं निकाला तो पहले तो वो तीन साल आप यूजलेस कर चुके हैं, उसको तो भूल जाएं। बचे ये दो साल तो इनकी ओर आपका ध्यान जाएगा ही नहीं, आप इसको यूज भी नहीं कर पाएंगे। मतलब ठन ठन गोपाल नील बटा सन्नाटा। तो इसलिए पाइल नंबर वन, अपने आप को कंफर्ट जोन से निकालें। जैसे ही अपने आप को कंफर्ट जोन से निकालेंगे, जो मैंने बताया छोटी छोटी चीजें करें। अगर आप कंफ्यूज हैं या आपको ये चीजें थोड़ी सी भी अनअंडरस्टैंडेबल लगी हैं तो इस वीडियो को रिपीट एक बार देखें ताकि आपको वो चीजें समझ में आए। <clears throat> और साथ ही साथ आपको एक चीज का और ध्यान रखना होगा कि अगर कहीं पर आपको ऐसा लगता है कि चीजें आपके अगेंस्ट काम कर रही हैं, अगर आपको ऐसा लगता है कि आप किसी ऐसी प्रॉब्लम में हैं जहां से निकल नहीं सकते, किसी ऐसी सिचुएशन में फंस गए हैं, यानी अपने कंफर्ट जोन से निकलने के बाद आपको लगता है कि चीजें आपके कंट्रोल से बाहर हो रही हैं, यह भी लग सकता है। यह भी एक चीज आया है जो बड़ी देर से शांत बैठा था, यह आइसोलेशन का कार्ड, अब इसने मुझे बताना शुरू किया।
ये कहते हैं कि जैसे ही कंफर्ट जोन से बाहर निकलेंगे आपको लगेगा ओहो अब तो सब कुछ हाथ से जा रहा है, ना इधर के हैं ना उधर के हैं। तो यही वो समय होगा जब आपको अपने उस नए रूटीन पर कायम रहना होगा, क्योंकि वहीं से चीजें ब्रेक थ्रू आउट होंगी, वहीं से ब्रेक करेंगी सारी चीजें और आप बाहर निकलेंगे और धीरे धीरे आप मेंटल पीस भी प्राप्त करेंगे। एक तरीके का डिसिप्लिन जो आपका अपना डिसिप्लिन है, आपके माइंड का नहीं, आपका अपना डिसिप्लिन है, उस पर भी आएंगे। आपकी क्रिएटिविटी बढ़ जाएगी, नए आइडियाज आने शुरू हो जाएंगे, नए प्लान्स आप करेंगे, छोटे छोटे रिस्क लेना शुरू करें। और मैं कहूंगा इन पांच सालों को आराम से यूज करें, कॉन्फिडेंटली यूज करें। दो साल तो एकदम जम के यूज करें और अगले जो तीन साल हैं ये दो साल आपको सिखा देंगे कि अगले तीन साल कैसे यूज करने हैं। <clears throat> लेकिन अगर आपने थोड़ा भी गड़बड़ कर दी तो ये पांच साल पूरे पूरे आपके वेस्ट चले जाएंगे। तो मैं नहीं चाहूंगा कि ये वेस्ट जाएं, आप इनको यूज करें, छोटे मोटे रिस्क लेकर के शुरू करें और जब आप ये करेंगे तो एक साल में ही आपको समझ में आ जाएगा कि ये छोटे मोटे रिस्क बड़े रिस्क में कैसे कन्वर्ट करने हैं और ज्यादा बेनिफिट कैसे निकालना है। तो पाइल नंबर वन आपके लिए आज की रीडिंग यहीं तक। आपको आज का ये जो वीडियो है, ये जो टॉपिक जिस पर मैंने अभी आपको इतनी सारी बातें बताई, ये कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख करके बताएं। मैं उनको रीड करता हूं खुद और मैं उन पर रिप्लाई भी करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूं। और अगर आप अपने लिए पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो नंबर आ रहा है इसके ऊपर आप कांटेक्ट करें, मेरी टीम आपके साथ कोऑर्डिनेट करेगी। कई बार लोग समझते हैं कि उस व्हाट्सएप पर मैं हूं, बट मैं आपको बता दूं वो व्हाट्सएप नंबर कंप्यूटर स्क्रीन पर चलता है जिस पर मेरी टीम काम करती है, तो वो आपको पूरी हेल्प करेंगे, मेरे साथ कनेक्ट कैसे होना है, अपॉइंटमेंट कैसे बुक करना है, सब कुछ बताएंगे। तो वहां से आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं। इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और अगले बार हम आपसे फिर मिलेंगे pile number one. Okay, bye bye. Hello pile number two, आप सभी का स्वागत है। आपने अगर ब्लू कलर चूज किया था तो आपका पाइल नंबर है टू और अब आपके लिए हम रीडिंग शुरू करेंगे और देखेंगे कि आपकी किस्मत में क्या है, किस्मत कहां रुकी हुई है, कैसे ये अच्छी हो सकती है या आपकी किस्मत अच्छी चल रही है आपको नहीं पता है और इसका इस्तेमाल कैसे करेंगे, तो सारी चीजों पर डिस्कस करेंगे, गाइडेंस लेंगे। तो एक बार कार्ड को हम शफल कर लें। ओके, कार्ड शफल हो चुके हैं, अब इसको फैन आउट करते हैं। और पाइल नंबर टू आपके लिए पहला कार्ड मेरे पास आया है एट ऑफ द सॉर्ड्स का, सॉर्ड हाउस का पहला कार्ड, और दूसरा card queen of the wands. Okay, ये दोनों बिल्कुल अपोजिट। तीसरा card queen of the swords, sword house के एट ऑफ द सॉर्ड्स के साथ सॉर्ड हाउस की क्वीन भी आ गई हैं। और चौथा कार्ड आया है टेन ऑफ द वॉन्ड्स का, और आपके लिए पांचवा कार्ड आया है नाइट ऑफ द पेंटाकल्स का।
Pile नंबर टू, जैसा कि आपको पता है कि आपके जीवन में चीज़ें हमेशा आसान तो रही नहीं हैं, बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन, बहुत सारी मुसीबतें, और जब जब चीज़ें अच्छी होनी शुरू हुई ठीक उसी समय चीज़ें कॉम्प्लिकेट होती भी चली गईं। आप मुसीबतों से निकलते गए, फंसते गए, निकलते गए, फंसते गए, और प्रेजेंट टाइम में आप एक ओवरबर्डन की कंडीशन में हैं या रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपकी क्षमता से कहीं ज्यादा आपके ऊपर आ चुकी हैं। अभी आप बिल्कुल स्टक हैं, फंसे हुए हैं और कुछ भी करके निकलने की कोशिश कर सकते हैं या निकलना चाहते हैं इस कंडीशन से। तो फॉर्चुनेटली आज मैं आपकी हेल्प के लिए आया भी हूं। अब मैं आपको जो कुछ भी बताने जा रहा हूं पाइल नंबर टू, अभी तक मैंने जो कुछ भी आपको बताया, अगर ये चीज आपसे रेजोनेट कर रही थी तो अब आप आगे की पूरी रीडिंग को बिल्कुल ऐसे समझें जैसे ये आपके लिए पर्सनल रीडिंग चल रही है। और अगर रेजोनेशन 70% के आसपास रहा तो इसे जनरल की तरह से लेकर के ही चलें। 70 से अगर ऊपर है परसेंटेज, 80, 90, 100% आपके साथ रेजोनेट करी है जितनी बातें मैंने अभी बताई, तो आप इसे माने कि ये आपके लिए पर्सनल रीडिंग है। और अगर 70% के आसपास ही आप आकर टिक गए हैं तो इसे जनरल रीडिंग की तरह से लें, कोई इशू नहीं है। तो पाइल नंबर टू, आपको एक चीज थोड़ी सी समझनी होगी कि रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपके पास जो हैं वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज एक्चुअली आप ही हैंडल कर सकते थे अपनी लाइफ में या अपने फैमिली में या अपने सराउंडिंग में, इसी वजह से वो आपके पास आई है। यानी कि एक तरह से कहें तो आपको चुना गया है। अब इसका क्या मतलब है? इसकी सीधी सी मीनिंग है कि आप काबिल हैं तभी आपके पास इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, ओवरबर्डन रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। दूसरी चीज, जैसा कि आप अपनी लाइफ में फेस कर चुके हैं, चीजें अच्छी होती हैं, खराब होती हैं, अच्छी होती हैं, खराब होती हैं, फिर अच्छी होती हैं और फिर खराब होती हैं। तो अब आपको क्या करना है, समझ गए? नहीं समझे? बहुत आसान चीज है, सिर्फ उसे खराब होने से बचाना है, बाकी अच्छी तो हो ही रही ना बार बार। <laughs> तो वो कैसे बचानी है उसके लिए मैं आपकी हेल्प करूंगा, जेन कार्ड्स की मदद लेता हूं। और अब मैं आपको बता दूं कि जैसे आपने पहले मेरे वीडियोस देखे होंगे तो जब जेन कार्ड निकलता था तो पांच कार्ड्स का पांचों राइडर वाइट के पांच कार्ड्स के साथ इंटरप्रिटेशन चलता था। लेकिन आज चूंकि आपकी किस्मत की बात हो रही है तो आपकी पास्ट और प्रेजेंट लाइफ को मैंने देख लिया है। तो पास्ट लाइफ के तीन कार्ड्स को मैं अब यहां पर क्लोज करता हूं। आपके प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए जो कार्ड मेरे पास है, फ्यूचर में क्या है अभी मैंने आपको बताया नहीं है, उसके साथ में इसको जो जेन कार्ड्स निकालूंगा इसका इंटरप्रिटेशन होगा और तब आपके प्रेजेंट में आपको क्या करना है और फ्यूचर में क्या करना है इसकी डीप इंफॉर्मेशन आएगी। पास्ट वाले मामले को आज छोड़ते हैं, उस पर ज्यादा चिंता नहीं करेंगे क्योंकि जो बीत गया वो बात गई। तो अब पहला कार्ड आपके लिए आया है कंडीशनिंग का, दूसरा कार्ड आपके लिए आया है साइलेंस, तीसरा कार्ड जेन कार्ड से आपके लिए आया है मैच्योरिटी, आपके लिए चौथा कार्ड आया है कंट्रोल, और पांचवां कार्ड आपके लिए आया है गिल्ट। गिल्ट का पांचवें नंबर पर आना मुझे थोड़ा सा हैरान कर रहा है, लेकिन अब ये आया है तो मैं कुछ कर नहीं सकता, और इन्होंने अभी मुझे कुछ बताना शुरू नहीं किया है तो मैं आपको कुछ कह भी नहीं सकता कि क्या हो रहा है क्या नहीं। तो मुझे लगता है कि इन चारों की बातचीत खत्म होने के बाद ये अकेले कुछ बताना चाहेंगे। तो खैर देखते हैं ये क्या कहते हैं। तो खैर अभी इनको थोड़ा साइड करते हैं और इन चार के साथ डिस्कस करते हैं जो मेरे साथ बातचीत कर रहे हैं, इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। Pile नंबर टू, आपके फ्यूचर में पहली चीज जान लें कि अगले कुछ समय में आपकी लाइफ में, मतलब ऐसा समझें कि आपके जीवन में अगले कुछ समय में भाग्योदय होने वाला है। और अब मैं टाइमलाइन लेने वाला हूं कि ये कब होगा, क्योंकि जेन कार्ड्स ने टाइमलाइन तो दी नहीं है, ये गाइडेंस दे रहे हैं। और बिल्कुल अगला जो आपका एक साल है, यहां से उस एक साल के बाद किस्मत आपकी खुलने वाली है, चमकने वाली है। और ये चमकना कब तक जारी रहेगा ये भी देख लेते हैं ना, कि मतलब ऐसा थोड़ी ना कि अब किस्मत खुल जाएगी तो पूरी जिंदगी खुली रह जाएगी। <laughs> कहीं तो ये स्टॉप भी होगी। ठीक है, बढ़िया। अब ये जो है टाइमलाइन कहाँ तक जा रही है ये मैं आपको अभी थोड़ी देर के बाद बताऊंगा। मैंने देख लिया है और उसे मैंने अभी इसलिए हाइड रखा है क्योंकि वो आपको थोड़ी देर बाद जानना चाहिए। अब आप पहली चीज समझें कि किस्मत आपकी खुलने वाली है, उसके लिए आपको कुछ तैयारियां करने की जरूरत है। आपको सबसे पहले अपने ऊपर फोकस करना होगा, दूसरी चीज अपने गोल पर फोकस करना होगा, और तीसरी चीज थोड़ा सा सेल्फिश होने की जरूरत है। दुनिया का भला बहुत ज्यादा कर चुके, अब अपना भला करने का समय आया है। और ये जान लें कि जब आप अपना भला करेंगे तो सबका भला अपने आप हो जाएगा, आपको उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। अभी जैसा कि आप दूसरों का भला कर रहे हैं, नेकी कर दरिया में डाल, और किसी को पता ही नहीं क्या हो रहा है। लोग आपसे कहते भी होंगे कि अरे आप करते ही क्या हो यार, या क्या कर रखी है तुमने अपनी जिंदगी में, तुम कुछ नहीं करती हो, पागल लड़की हो। तो मतलब ऐसा ही है। तो अभी तक तो ये चीजें फेस कर रहे हैं, इन चीजों से आप काफी स्टक हैं, परेशान हैं, बोझिल हैं, दिल का दर्द किसी से कह नहीं पा रहे हैं, किसी को अगर कहते हैं तो वो समझ नहीं पा रहा, और अगर कोई समझता है तो वो आपकी हेल्प नहीं कर पा रहा। तो ये जो एक पोजीशन बनी हुई है, आज की जो रीडिंग है इसमें लव अफेयर्स को और मैरिज वाले मामले को इन्वॉल्व मत करिएगा, उनका आज की रीडिंग से कोई लेना देना नहीं है, तो इसलिए उसको हटा करके सुनिएगा। ये रीडिंग आपके कैरियर, आपके बिजनेस और आपकी लाइफ से जुड़ी हुई है। अब आपके लिए सबसे पहला आया है कंडीशनिंग, फिर साइलेंस, फिर मैच्योरिटी, फिर कंट्रोल का कार्ड। <clears throat> और ये चार कार्ड इंटरप्रेट कर रहे हैं नाइट ऑफ द पेंटिकल्स के साथ में, और स्लाइटली इंटरप्रेट कर रहे हैं टेन ऑफ द वॉन्ड्स के साथ में। तो Pile नंबर टू, आपको सबसे पहले तो एक चीज समझनी होगी कि आप कितनी भी प्रॉब्लम में हैं, कितनी भी दर्द में हैं, कितनी भी समस्या में हैं, आपको अपने मन की बात, अपने दिल की बात दूसरों से कहनी बिल्कुल बंद कर देनी है। किसी को मत बताइए कि आप क्या फील कर रहे हैं, कितना परेशान हैं, कितना दुखी हैं, कितना नाराज हैं, कितना हेजिटेट हैं, कितना इनसिक्योर हैं, क्योंकि सुन तो कोई रहा नहीं है, बस आप बता के हल्के हो जाते हैं, मामला खत्म। तो <laughs> जब कोई सुन नहीं रहा है, कोई उस पर ठीक से रिएक्ट नहीं कर रहा, आपकी बात की रिस्पेक्ट भी नहीं कर रहा एक्चुअली में, बस सुन ले रहा है, तो बताने की जरूरत नहीं, उसे अपने पास रखें। और अगर बाई चांस आप इस चीज को अपने पास रख करके बहुत ज्यादा बर्डन फील करते हैं तो इसे किसी पेपर पे लिखें और उसे फाड़ दें। उसे फाड़ना इस तरह से है कि वो किसी को मिले नहीं कि वो जोड़ लें टेप लगाकर और पढ़ लें कि अरे ये चल रहा था, तो उसको डिस्ट्रॉय कर दें ठीक ठाक से, ओके, फ्लश कर दें। सेकंड थिंग, आपको अपने आप से लड़ने की जरूरत है। असल में ये आप हैं जिसने अपने आप को आगे बढ़ने से रोक रखा है। जी हाँ, अब आप सही समझें, और अगर आप कुछ चीजों को मैच करेंगे, देखेंगे तो पहले भी आपकी लाइफ में, अब चूंकि पास्ट के कार्ड को बंद कर चुका हूं, लेकिन फिर भी ये साहब मुझे थोड़ी सी पास्ट की इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। कहते हैं पहले भी इनको जीवन में कई मौके मिले हैं, कई रास्ते दिखे हैं, कई बार हमने गाइड किया है, कई बार हमने इनकी उंगली पकड़कर निकालना चाहा, बट ये हाथ छोड़ के भाग गए। यानी आपको अपने ऊपर थोड़ा सा आत्मविश्वास जगाने की जरूरत है और कभी-कभी थोड़ा सा आगे बढ़ करके ऐसे काम करने की भी जरूरत है जो प्रायः आपको लगते हैं कि आपके स्वार्थ साधने का कारण हो सकते हैं, इसलिए आप उनको नहीं करते हैं। मतलब ऐसे काम जहां आपको लगता है कि अरे यार अगर मैंने ये किया तो सबको लगेगा कि यार ये तो बड़ा सेल्फिश पर्सन है और ये जो कुछ भी कर रही है सिर्फ अपने चक्कर में कर रही है, और वहां पर आप क्या करती हैं कि चलो जाने देते हैं, सबकी भलाई करते हैं। तो सबकी भलाई भलाई जैसा कि मैंने पहले ही बताया बंद कर दें, अपनी भलाई करना शुरू करें, और जब आप अपनी भलाई करेंगे तो सबकी भलाई अपने आप हो जाएगी। ठीक है, भगवान राम माता सीता को बचाने गए थे अपने लिए, रावण मारा और पूरी दुनिया में शांति छा गई। वो सारी समस्या जो रावण ने फैला रखी थी सब खत्म हो गई। तो भगवान राम ने दुनिया के लिए थोड़ी किया था, वो तो अपने लिए कर रहे थे। तो बिल्कुल ऐसे ही समझें, अपने लिए करें, चीजें ऑटोमेटिकली सबके लिए हो जाएंगी। फोकस खुद पर रखें। अगली बात, आपको थोड़ा सा और ज्यादा अपने आप को मैच्योर दिखाने की जरूरत है। आपके अंदर जो बचपना है, आपके अंदर जो हल्कापन है या जॉलीनेस है जिसको कहेंगे, बचपना ना कहें क्योंकि बचपने से कभी-कभी लोग गलत समझ लेते हैं, तो जो हल्कापन जॉलीनेस है, जो आनंद लेने वाली बात है, इतनी सारी मुश्किलों के बाद भी आप मुस्कुराते रहते हैं, हंसते रहते हैं, उसे बरकरार रखना है, उसे हटाना नहीं है, लेकिन मैच्योरिटी भी दिखानी है। कहीं-कहीं कुछ बोलने जा रहे हैं, कुछ कहने जा रहे हैं, रुक जाइए, थम जाइए, कभी-कभी सुन लीजिए और रिएक्ट मत करिए। इसकी प्रैक्टिस छोटी-छोटी चीजों से करेंगे तो बड़ी-बड़ी चीजों में जाएगा। शुरुआत में बड़ी-बड़ी चीजों में प्रैक्टिस करेंगे तो बिल्कुल भी ये सध नहीं पाएगा, इसलिए छोटी-छोटी चीजों में इसकी प्रैक्टिस करिए। आसान तरीका बताता हूं आपको, बहुत आसान तरीका। खाना खाने बैठे हैं, आपको रोटी चाहिए दो, अब आप क्या करेंगे, कैसे मांगेंगे, जरा दो रोटी लेकर आना। उसकी जगह आप दो रोटी, दो वर्ड्स को बोल सकते हैं, चार छह वर्ड्स की जगह दो वर्ड्स को बोलिए। इससे क्या होगा कि आपको एक अलग फीलिंग होगी, आप करके देखिएगा, आपको एक अलग फीलिंग, अलग एहसास होगा कि कम शब्दों में काम हो सकता है, अपनी बात कही जा सकती है।
और वो चीज आपके अंदर के कुछ को बदलेगी, और जो कुछ बदलेगा धीरे धीरे वो आपको खामोश नहीं करेगा, इंट्रोवर्ट नहीं करेगा, आपको मैच्योर बनाने की कोशिश करेगा। कम से कम मैच्योर आप बने या ना बने, बट दूसरों को दिखने शुरू हो जाएंगे। और अगर कोई आपसे पूछे कि क्या चल रहा है तो उसे, जैसा कि मैंने पहले बताया, जवाब नहीं देना है, अपनी बातें नहीं बतानी, हाइड रखनी है। अब आते हैं आखिरी पर, आपको कंट्रोल करना है। जी हाँ, आपको रूल करने की जरूरत है, अपने आप को नहीं करना है। आमतौर पे मैं कई बार रीडिंग्स बताता हूँ ना, खुद को कंट्रोल करें, अपने माइंड को कंट्रोल कर लीजिए, कोशिश करिए। मैं ध्यान की टेक्निक्स दे देता हूँ। इस बार आपको ये नहीं करना है। जो लोग आपके अंडर में काम कर रहे हैं या जो फैमिली आपके ऊपर डिपेंडेंट है, उनको ये जताना भी है कि आपके अंडर वो डिपेंडेंट हैं। एंग्री नहीं होना है, ईगोइस्ट नहीं होना है, सेल्फ सेंट्रिक नहीं होना है, बड़े प्यार से सिर्फ जताना है। जताएंगे कैसे? कभी-कभी गलती से वो तारीफ करते हैं कि आपने जो किया बड़ा बढ़िया किया, और फिर वो भूल जाते हैं। आप कहते हैं नहीं मैंने कुछ नहीं किया, बस ऐसे ही है। आप क्योंकि नाराज हैं थोड़े से, आपका मूड थोड़ा सा उखड़ा होता है, तो आप अपनी तारीफ पर भी ना तो खुश होते हैं ना नाराज होते हैं, बस उसे इग्नोर कर देते हैं। अब आपको क्या करना है, उसे ग्रैब करना है, खींच लेना है, हाँ मैंने किया। एग्जैक्टली जब आप कुछ करते हैं, कोई चीज अचीव करते हैं, तो उस अचीवमेंट के खास मोमेंट में ही आपकी तारीफ होती है, बाद में लोग भूल जाते हैं। या आपने याद किया, मतलब आपको ये चीज याद आ गई होगी, और उस समय ही जब वो खास मोमेंट में ही लोग आपके बारे में अच्छा कहते हैं, तो उस अच्छे को खींचिए अपनी ओर। थैंक यू, आपने ये किया, हाँ जी मैंने किया, कैसे किया, अरे बस मैं तो हूं ही इतना बढ़िया। एग्जैक्टली बोल दीजिए, मैं तो हूं ही इतना बढ़िया, मेरे अंदर काबिलियत है तब मैंने किया, आई एम बेस्ट। कुछ एरोगेंट वर्ड अगर बोल करके आप अपनी कंट्रोलिंग पावर को दिखा सकते हैं तो ये दिखाने की जरूरत है। लेकिन आपको अंदर से ये ठीक से पता होना चाहिए कि आप ईगोइस्ट ना हो पावे, आप सेल्फ सेंट्रिक ना हो पावे। सेल्फ सेंट्रिक का मतलब होता है जिसे अपने अलावा कुछ सूझता ही नहीं है। सेल्फिश और सेल्फ सेंट्रिक में बहुत बड़ा फर्क है, बहुत बड़ा अंतर है। सेल्फिश इंसान अपने फायदे की सोचता है और सेल्फ सेंट्रिक इंसान हमेशा ये सोचता है कि लोग उसकी रिस्पेक्ट करें, इसलिए वो अनर्गल फालतू की बातें बोलता रहता है। तो वो नहीं करना है, इसको समझिए। अब आते हैं हम पांचवें कार्ड पे, गिल्ट, जो कि अब इन्होंने बताना शुरू किया करना क्या है। ये कहते हैं कि ये सब काम जब आप करेंगे ना, ये जो कृष्णा ने अभी अच्छी अच्छी चीजें बताई, ये यही कह रही हैं, ये कह रही हैं जब कृष्णा ने अच्छी अच्छी चीजें बताई, ये सब करने के बाद आपको अंदर से गिल्ट फील होगी। इसलिए मैं समझ नहीं पा रहा था ये पांचवें नंबर पे गिल्ट क्यों आया है। आपको अंदर से लगेगा कि आप थोड़ा ईगोइस्ट हो गए हैं, आप अपने आप को एक ऐसी पोजीशन में स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं जिसके लिए आप नहीं हैं, यानी कि उस पोजीशन को आप एक्वायर नहीं करना चाहते। आप बिल्कुल नहीं चाहते कि लोग आपके बारे में सोचें कि सब कुछ आप मैनेज कर रहे हैं। आप तो कहते हैं सब भगवान की कृपा से हो रहा है। नहीं, ये नहीं कहना है। आपको कहना है मैं कर रहा हूं, भगवान साथ दे रहे हैं।
भगवान की कृपा से हो रहा है का मतलब हुआ मैं नहीं कर रहा, सब भगवान कर रहे हैं। नहीं, इसको थोड़ा शब्दों का फेरबदल करिए कि मैं कर रहा हूं और भगवान मेरी हेल्प कर रहे हैं। अब यहां पर अगर मैं ना करूं तो भगवान हेल्प नहीं करेंगे, तो यानी कि मैं कर रहा हूं तो भगवान हेल्प कर रहे हैं। तो अब आप इसको सही समझ गई होंगी। लाइफ में आपको ऐसे मौके भी आ सकते हैं इन फ्यूचर जब आप अपने आप में थोड़ा सा डिप्रेस कंडीशन में आ जाएं कि या एक तो यह है कि डिप्रेस कंडीशन मतलब इसी की वजह से जो मैंने बताया, और दूसरी एक और चीज है कि चीजें जब बेहतर शुरू होंगी होनी, बढ़िया भी होंगी ना आगे, ऐसा करेंगे तो चीजें अच्छी होंगी, आपके फेवर में होंगी, आपको समझ में आ जाएगा कि अब किस्मत मेरा साथ दे रही है और मुझे जल्दी जल्दी आगे बढ़ना चाहिए, और उस समय आपके अंदर घबराहट आ जाएगी। और जब वो घबराहट आए तो आपको खुद पर भी कंट्रोल करना है। कंट्रोल का कार्ड कहता है यहां उस समय खुद पर कंट्रोल करना है और थोड़ा सा मेडिटेट करना है ताकि आपके माइंड में हौच पौच ना होने पावे, डिस्टर्बेंस ना आने पावे। लोगों की बातें सुननी है, फ्यूचर की बात बता रहा हूं, ये करीब अगर जैसे एक साल के बाद चीजें आपके लिए फेवरेबल होनी शुरू हो जाएंगी, आपकी किस्मत खुलनी शुरू हो जाएगी और आप इन बातों के लिए अपने आप को इस एक साल में तैयार कर लें। ये एक साल का टाइम पीरियड एक तरीके से दिया जा रहा है एग्जाम की तैयारी के लिए आपके। तो ये सब तैयारी कर लेंगे और जब आगे चलेंगे तो चीजें बदलेंगी। और उस समय आपको चाहिए कि थोड़ा सा शांत भी रहें, यानी कि मेडिटेट करें। और दूसरी चीज, लोग उस समय आपको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करेंगे, लोग आपको भटकाने का प्रयास करेंगे, लोग आपको डराने का भी प्रयास करेंगे कि भैया तुम बहुत तेज चल रहे हो, या तुम जितना तेज चल रही हो या चलने की कोशिश कर रही हो गिर पड़ोगी। तो उनको बड़े प्यार से कहना है कि ठीक है, मैं चल रही हूं, मैं गिरूंगी, मैं उठ जाऊंगी, क्योंकि लाइफ में मैं कई बार गिरी हूं, कई बार उठी हूं, और हर बार जब मैं उठ जाता हूं तो मैं संभल जाता हूं और नया सीख जाता हूं। तो अपने ऊपर के कॉन्फिडेंस को खोना नहीं है। दूसरे अगर आपको निराश करने की कोशिश करते हैं तो उसमें आना नहीं है। इन चीजों को संभाल कर समझ लें। मैंने जैसा कि बताया, अगर पास्ट आपसे रेजोनेट किया है तो ये आपके लिए पर्सनल रीडिंग जैसा है। इसका मीनिंग होता है कि अपने मोबाइल फोन में इस वीडियो को सेव कर लें, कायदे से सेव कर लें, ताकि आप इसको मिस ना करें। जब ये चीजें होनी शुरू हो तो यही वीडियो आपको गाइड करेगा कि क्या-क्या करना है, कहां-कहां गलतियां नहीं करनी है। ध्यान रखिएगा। पाइल नंबर टू आपके लिए और कुछ नहीं है। और अब मैं बताता हूं कि वो टाइमलाइन खत्म कहां हो रही है। आपको जानकर बहुत खुशी होगी और मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि वो टाइमलाइन खत्म हो रही है जहां पर आप उसे खत्म कर रहे हैं। एग्जैक्टली वो टाइमलाइन एक साल के बाद शुरू होगी, किस्मत आपके फेवर में आ जाएगी और आप जब उसे खत्म कर देंगे, क्लोज, कि अब मुझे किस्मत की जरूरत नहीं है, या अब मुझे और आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, या अब बहुत हो चुका और मैं थक चुका या मैं थक चुकी, अब मैं और मेहनत नहीं करना चाहती, क्योंकि मेहनत को ही किस्मत धक्का लगाकर आगे ले जाएगी ना। किस्मत आपको हाथ पकड़ के थोड़ी ना लेके जाएगी कि चलो साथ साथ, ऐसा नहीं होगा। आप आगे आगे, किस्मत पीछे पीछे, किस्मत पीछे से धक्का लगाएगी और आप आगे चले जाएंगे। तो जब आप रुक जाएंगे खुद से, तो किस्मत भी रुक जाएगी। आप नहीं रुकेंगे तो धक्का चलता रहेगा। तो अपनी ट्रेन को चालू रखें और ये चलता रहेगा, रुकेगा नहीं। हालांकि आने वाले कई सालों के बाद, अगर <laughs> मैं बंद करने वाला था लेकिन वो अंदर से भी एक चीज बताते हैं, कहते हैं कि कई सालों के बाद, पांच सात साल के बाद अगर ये इस बात को मानते हैं, इनकी किस्मत सपोर्ट करती है, सब कुछ बढ़िया हो जाता है, तब एक एरोगेंसी आनी शुरू होगी, तो उसे आपको कंट्रोल करना होगा। तो शायद मैंने इसीलिए अभी पहले कहा था कि इस वीडियो को सेव करें ताकि आप इसे बार बार बीच बीच में आ, कम से कम महीने में एक बार रिपीट करके अपनी पाइल नंबर टू का वीडियो देख लें, क्योंकि ये अगर आपके पास्ट से, जैसा मैंने शुरू में बताया, मैच किया था तो ये पर्सनल रीडिंग जैसा है और ये आपके लिए लाइफ टाइम के लिए हेल्प कर सकता है। और आपको इस वाले वीडियो से, यानी कि पाइल नंबर टू अगर आपने चूज किया था तो इसने आपको कितनी हेल्प करी, मेरी बातें कितनी आपको ठीक लगी या नहीं लगी, जो भी है व्हाटएवर, आप कमेंट सेक्शन में लिख करके मुझे जरूर बताएं। मैं उन्हें पढ़ता हूं तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि आप लोगों ने मुझे इंफॉर्मेशन दी कि ये हो रहा है आपके साथ में, और मैं कोशिश करता हूं सबको रिप्लाई करूं। और हाँ, अगर आप मेरे साथ खुद अपने लिए एक पर्सनल सेशन चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो नंबर है इस पर आप व्हाट्सएप करें, कॉल मत करें, क्योंकि ये व्हाट्सएप नंबर ही है जो सिस्टम पर चलता है। मेरी टीम आपको हेल्प करेगी मेरे साथ अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए। उनको देखना पड़ता है कि कौन सा टाइम मेरा खाली है। एक्चुअली मुझे भी शेड्यूल्स पता नहीं होते, वही मुझे डेली डेली का शेड्यूल देते हैं। मैं एक दिन से ज़्यादा का शेड्यूल नहीं लेता हूँ क्योंकि फिर वो मेरे माइंड के लिए बढ़िया नहीं होता है। तो मैं भी अपने आप को काफ़ी कूल रखने की कोशिश करता हूँ। तो आपको अगर ज़रूरत है तो पर्सनल रीडिंग में आ सकते हैं, नहीं ज़रूरत है तो जनरल रीडिंग तो मैं यूट्यूब पर डालता ही रहता हूँ, ये भी आपकी बहुत हेल्प कर सकती है। वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए bye bye. Hello pile number three, आप सभी का स्वागत है। अगर आपने येलो कलर चूज किया था तो अब आपके लिए रीडिंग शुरू होगी और आप जानेंगे कि आपकी किस्मत में क्या लिखा है, क्या चीज आपको करनी चाहिए। किस्मत में क्या लिखा है का मतलब आपके Fate में क्या है एग्जैक्टली आपको मैं अब बताने वाला हूं और आप जानेंगे कि क्या चीजें होने वाली हैं। सबसे पहले कार्ड्स को शफल कर लूं ताकि इनका पिछली वाली रीडिंग से कनेक्शन ब्रेक हो जाए, ये री एनर्जाइज्ड हो जाए और नई इंफॉर्मेशन देने के लिए तैयार हो जाए। ओके, तो कार्ड्स मेरे रेडी हो गए हैं और अब इनको फैन आउट करते हैं और देखते हैं कि आपके लिए कौन से कार्ड आए हैं। पहला कार्ड आपके लिए पाइल नंबर वन आया है थ्री ऑफ द पेंटिकल्स का। आपके लिए जो दूसरा कार्ड आया हुआ है यह है थ्री ऑफ द वॉन्ड्स, तो दो थ्री थ्री आ गए। और तीसरा कार्ड आपके लिए आया है द स्टार, ये भी बढ़िया कार्ड आ गया। स्टार का कार्ड आ गया, आर्कएंजल खुद आ गई हैं। और चौथा कार्ड आपके लिए आया है फाइव ऑफ द स्वॉर्ड्स का।
फाइव ऑफ द सॉर्ड्स का आना थोड़ा सा सरप्राइजिंग है, बट अब आ गया है six of the swords. <clears throat> Pile number three, थोड़ी सी कमर कस लीजिए, आपके लिए काफी टॉट होने वाली है रीडिंग। काफी कुछ अच्छी भी चीजें हैं, थोड़ी सी आपके लिए वार्निंग भी है, थोड़ी चीजें समझने के लिए हैं और थोड़ी चीजें आपको अपने जीवन में परिवर्तित भी करनी हैं। मुझे इंट्यूशंस आनी शुरू हो गई हैं, इंटरप्रिटेशन मिलनी शुरू हो गई है, दोनों पांचों कार्ड आपस में बातचीत करने शुरू कर दिए हैं। तो शुरू करते हैं आपके पास्ट से। जैसा कि आपको पता है कि जब जब आप चीजों को बनाने की कोशिश करते हैं अकेले हो जाते हैं, लोग भाग जाते हैं आपके जीवन से, हट जाते हैं कि करने दो इसको। और आपको यह भी पता होगा कि जब आप अकेले आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो सफल भी हो जाते हैं। शुरुआत में आप डरते हैं लेकिन सफलता मिलती जरूर है, क्योंकि आपके प्लान सही होते हैं, आपकी दूरदृष्टि सही होती है, आपकी योजनाओं पर आपका जो अपना छोटा सा कॉन्फिडेंस होता है वो धीरे-धीरे बढ़ता चला जाता है और आप अपनी सक्सेस को पा लेते हैं। पहले आपने काफी कुछ अचीव किया था लेकिन प्रेजेंट टाइम अच्छा नहीं चल रहा है। इस समय आप स्टक हैं, परेशान हैं, काफी सारे झंझावात, झंझावात की मीनिंग होती है डिस्टरबेंस। मुझे किसी ने लिखा था उर्दू बोली और मुझे उर्दू आती नहीं है और हिंदी बहुत अच्छी आती है, तो इसलिए मैं हिंदी बोलता हूँ और कुछ इंग्लिश के वर्ड्स यूज करने की कोशिश करता हूँ। तो एक तरह के झंझावात यानी डिस्टरबेंस का सामना अभी आप कर रहे हैं और आपको <clears throat> बिल्कुल भी आइडिया नहीं होगा कि इससे बाहर कैसे निकलना है या आप इससे निकल सकते हैं या नहीं। आप में से कई लोग ऐसे भी हो सकते हैं जो कुछ आरोपों का सामना कर रहे हों जो आपके अपनों ने ही लगाए हों, और उन आरोपों से आप कब तक उभरेंगे, कब तक निकलेंगे, यही इस समय आपकी सबसे बड़ी समस्या है। अगर आप अपने जीवन में एक शांति प्राप्त कर सकें वर्तमान में तो आपको किस्मत विस्मत कुछ नहीं चाहिए, बस यही इतना आपके लिए काफी है। प्रेजेंट फीलिंग आपकी यही है। और एक चीज और क्लियर कर दूं कि आज की जो रीडिंग है इसका आपकी लव लाइफ, मैरिड लाइफ, इससे कोई लेना देना नहीं है, तो वहां से कनेक्ट करने की कोशिश मत करिएगा प्लीज। अब मैं जेन कार्ड की हेल्प लूंगा। जैसा कि मैंने आपको पास्ट बता दिया है, पास्ट की चीजें हो गई हैं, तो मैं पास्ट के कार्ड्स को क्लोज करता हूं ताकि प्रेजेंट और फ्यूचर के कार्ड्स के ऊपर रीडिंग कर सकूं। ये रीडिंग बिल्कुल डिफरेंट तरह की है। जैसा कि अगर आपने Pile 1 और 2 देखा होगा बाई चांस भी, तो अब तक तो आप समझ गए होंगे कि आज की रीडिंग हर बार की रीडिंग से बिल्कुल डिफर है। जी हाँ, ये किस्मत के ऊपर चल रही है तो ये डिफरेंट तो होगी थोड़ी सी, और जब मैं कैरियर पर लाऊंगा तो वो और डिफरेंट होगी। जब कैरियर पर रीडिंग होगी तब आप देखिएगा, मैं उसके ऊपर भी काम कर रहा हूं लेकिन अभी थोड़ा समय लगेगा। मतलब मेरा जो शेड्यूल बना रखा है टीम ने उसके अकॉर्डिंग ही चल रहा हूं, तो इसके बाद वो, फिर वो, फिर वो, तो कैरियर वाला भी शायद 2 या 3 वीडियो के अंदर में ही आ जाना है। ठीक है, तो Pile नंबर 3 अब आपके लिए जेन कार्ड से मैं 5 कार्ड्स निकालता हूं और देखता हूं कि क्या चलता है। शेयरिंग, पहला कार्ड आपके लिए आया है शेयरिंग का, ये बढ़िया कार्ड है। दूसरा कार्ड आपके लिए आया है द आउटसाइडर, ये भी अच्छा कार्ड है। कार्ड तो फि-, फिलहाल सारे अच्छे हैं। और तीसरा आया है रिपनेस, ठीक है, रिपनेस का कार्ड भी आ गया। रिपनेस का कार्ड क्यों आया है ये मैं अभी समझ नहीं पा रहा हूं और ये मेरे से कुछ बता नहीं रहे हैं, तो इसलिए मैंने दोबारा से देखा कि मैंने गलत तो नहीं देख लिया। चौथा कार्ड आया है प्रोजेक्शन का। कार्ड्स को निकालते ही वो मुझसे कुछ ना कुछ कह देते हैं, एक आध लाइन, तो वो समझ में आ जाती है। और पांचवा कार्ड है फ्लोरिंग का। तो ठीक है, पांच कार्ड्स निकाले हैं जिनमें से चार कार्ड मुझे इन्फॉर्मेशन देनी शुरू कर दिए हैं। रिपनेस के कार्ड ने इन्फॉर्मेशन अभी तक दी नहीं है। <clears throat> और ये कार्ड आया है नंबर थर्ड पोजीशन पे। ओके, एक बार मैं इनको तरीके से रख लूं ताकि मेरे लिए भी कंफ्यूजन ना हो। ठीक है, अब ये हो गए हैं। ठीक, रिपनेस के कार्ड को अगर कुछ कहना है और वो बताएंगे तो मैं आपको बिल्कुल बताऊंगा कि वो क्या कहते हैं। और मुझे लगता है कि सबकी बातचीत खत्म होने के बाद ही वो कुछ बोलने वाले हैं। खैर, तो सबसे पहले आप ये जान लें कि आपके जीवन में जो कुछ भी अभी प्रॉब्लम चल रही है, ये प्रॉब्लम अगले दो से तीन महीने में और मैक्सिमम छह महीने में खत्म होने वाली है, या इस प्रॉब्लम से आप बिल्कुल ही एक तरीके से किनारा खींचने वाले हैं। लेकिन ये जो किनारा खींचने वाला मामला है या खत्म होने वाला मामला है, ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे आप इस किनारे पर हैं और समस्याएं दूसरे किनारे पर हैं। गई नहीं है, दूसरे किनारे पर है। वे आ सकती हैं, अभी भी आ सकती हैं, लेकिन उन्हें आपने एक तरफ छोड़ कर दिया, एक तरफ छोड़ दिया है और दूसरी तरफ आ गए हैं। तो अब आप चूंकि दूसरी तरफ आ गए हैं तो अब मैं आपको बताता हूं जेन कार्ड्स क्या कहते हैं और क्या करना चाहिए ताकि वो प्रॉब्लम्स उस किनारे पर ही रह जाएं या वहां से चली जाएं, दूसरी ओर चली जाएं, आपके पास ना आए। सबसे पहला काम आपको यह करना है कि अपने आप में आपको प्रसन्न रहने की कोशिश करनी है, जो पिछले काफी लंबे समय से आपने नहीं किया है। खुद को खुश रखना है, दूसरों को नहीं खुश रखना। किसी के साथ खुशी को एंजॉय नहीं करना है कि चलो मैं कृष्णा ने कहा है तो किसी के साथ खाना खाने चला जाता हूं बाहर, मूवी देखने चले जाते हैं बाहर, या किसी के साथ सेलिब्रेट करते हैं, दिन बिताते हैं, ये सब नहीं करना। अपने साथ खुश रहना है। थोड़ा मुश्किल काम दे रहा हूं आपको। अपने साथ खुश रहना मतलब खुद को खुद के साथ प्रसन्न रखने की कोशिश करनी है, यानी वो काम करने हैं जो आपको खुशी देते हैं, पर्सनली आप खुश रहते हैं। जो चीजें जैसे कभी-कभी जिंदगी में हम अकेले होते हैं ना, जब फैमिली में कोई नहीं होता, सब घर चले जाते हैं, तो छोटे बच्चे क्या करते हैं, बिस्तर पर कूदना शुरू करते हैं। क्यों? क्योंकि फैमिली वाले उस चीज के लिए रोक रहे होते हैं, तो वो बिस्तर पर कूदना उनको खुशी देता है। तो आपको खोजना है कि कौन सी चीज है जो इंडिविजुअली आपको खुशी देती है। अगर शॉपिंग करने से खुशी मिलती है तो चले जाइए अकेले शॉपिंग करिए, लेकिन संभाल कर सारा पैसा मत खर्च कर दीजिएगा। और अगर आपको कहीं खाना पीना पसंद है तो वहां पर जाइए, चाहे थोड़ी दूर हो, वहां जाइए, एंजॉय करिए। जो कुछ करना हो, नदी के पास बैठना हो, समुद्र किनारे बैठना हो, जो करना हो उसको करने की कोशिश करिए, अपने आप को खुश रखिए, पहला काम। दूसरी चीज, थोड़ा सा हटकर सोचिए। हटकर का मतलब आपने अपना एक दायरा सा बना रखा है, आप उस लिमिट के बाहर कभी भी अपनी थिंकिंग को जाने ही नहीं देते हैं। उस लिमिट से बाहर निकाल करके थिंक करने की कोशिश करिए। जब ये करेंगे तो उसी समय आपकी इमेजिनेशन पावर शुरू हो जाएगी, पहले नहीं शुरू होगी, इसको समझ लें। आप अगर इनसाइड रहेंगे, जैसे वो कहते हैं ना, think out of the box, तो जो बॉक्स है उसके अंदर ही आपकी अगर थिंकिंग चलती रहेगी तो वहां पर इमेजिनेशंस आपकी नहीं चलेंगी। क्यों? क्योंकि सब कुछ आपको पता है, हर क्राइटेरिया हर एंगल आपको मालूम है। तो हर क्राइटेरिया और हर एंगल चूंकि आपको पता है तो आपकी इमेजिनेशंस काम नहीं कर सकते। लेकिन जैसे ही आप आउटसाइड जाते हैं, आउट ऑफ द बॉक्स जाते हैं, जी हाँ, शायद पहली बार है जब आप इस बात को एक्सप्लेन होते हुए देख रहे हैं कि think out of the box का मीनिंग क्या होता है। तो जब बॉक्स के बाहर की थिंकिंग होनी शुरू होगी तब आपका प्रोजेक्शन शुरू होगा, आपके माइंड से इमेजिनेशंस निकलनी शुरू होंगी कि अब आपको तो पता नहीं ना उधर क्या है, तो आप इमेजिन करना शुरू करेंगे उस थिंकिंग के साथ। और जब आप इमेजिन करेंगे तो थोड़ा हैरान होंगे कि आपके पास ये पावर भी है, और इस पावर को अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो आप बिल्कुल प्रोजेक्ट कर सकते हैं कि आपको क्या करना है, अपने प्लान को पूरी तरह से प्लान्ड कर सकते हैं। प्लान को प्लान करना यानी कि अपनी योजना को सही ढंग से योजनाबद्ध कर सकते हैं। ये इंग्लिश वाला था, अब हिंदी वालों के लिए भी बता दूं, और जिनको उर्दू आती है वो इंग्लिश में समझ लें प्लीज, क्योंकि मुझे उर्दू नहीं आती, फिर से कह रहा हूं। <laughs> तो आपको अपने प्लान को और प्लान्ड वे में लाने के लिए आउट ऑफ द बॉक्स जाने की बहुत ज्यादा जरूरत है। जब आप आउट ऑफ द बॉक्स जाएंगे आपकी इमेजिनेशन पावर वहीं शुरू हो जाएंगी और आप ऐसी चीजों को इमेजिन करेंगे जो अभी तक आपके लिए आउट ऑफ द रीच थी, पहुंच से बाहर थी। और वो समय होगा जब आपके अंदर कुछ परिवर्तित होना शुरू होगा, आप अपने अंदर एक नएपन को देखेंगे, एक नए पर्सन के तरह से आप आना शुरू होंगे। और अब आ रहे हैं मेरे रिपनेस, ये अब ठीक है, ये तीसरे पर आए थे बट इनको एक्चुअली पांचवें पर आना था। अब यहां पर जो इंफॉर्मेशन आनी शुरू हुई है वो कहते हैं कि जब आप अपनी इमेजिनेशंस को यूज करना शुरू करेंगे तब आपके अंदर कुछ परिवर्तित होगा, और ये जो परिवर्तित होगा यही आपके जीवन में नए को लेकर के आएगा। और जब आपके जीवन में नया आना शुरू होगा तब किस्मत आपको सपोर्ट करना शुरू करेगी। यानी कि एक तरह से समझें, किस्मत सोई हुई है, आपको उसे हिलाकर जगाना होगा। और जब हिलाकर जगाना होगा तो ऐसा वैसा नहीं हिलाना है, पानी डाल दीजिए उसके ऊपर, जागो जल्दी से, उठोगे कैसे नहीं। तो <laughs> तो उसके ऊपर पानी डालने का तरीका है think out of the box. और जब दूर की सोचेंगे, think out of the box को छोड़ते हैं, समझें आपने जो क्राइटेरिया बना रखा है जिसके बाहर आप नहीं जाते हैं, आप अपने जीवन में इस समय थोड़ा सा घबराए हुए से हैं और जो बाहर की चीजें नहीं सोच रहे हैं, आपको लगता है कि ऐसा करूंगा तो पता नहीं क्या हो जाएगा, वो करूंगा तो यार पता नहीं क्या होगा, शायद ये चीज मैं कर ही नहीं सकती हूं, ये मेरे बस का नहीं है, मेरा क्राइटेरिया ही नहीं है, मेरी कैपेबिलिटी ही नहीं है, तो मैं नहीं करती हूं। ऐसा जो सोच आपकी है ना, इन सब सोच को बंद कर दीजिए और वो सोचना शुरू करिए जो आपके लिमिट के क्षेत्र से बाहर है।
जब आप वो सोचेंगे तो आपकी इमेजिनेशन थोड़ी इनहेंस होंगी, क्रिएटिविटी बननी शुरू होगी, आपके अंदर कुछ परिवर्तित होगा और आपको उसमें मजा आना शुरू होगा। और जैसे ही मजा आना शुरू हो जाए, जैसे ही आपको अंदर से फीलिंग्स आनी शुरू हो जाए कि हाँ कृष्णा ने बताया मैंने ये किया और अब मैं अच्छा फील कर रही हूं, या मुझे अब अच्छा फील हो रहा है और मुझे ऐसे ही अपने लिमिट से थोड़ा बाहर जाकर के सोचने की और बाहर जाकर के प्लान करने की जरूरत है, तो यही वो टाइम होगा जब किस्मत आपकी जाग के बोलेगी कि चलो अब आपकी हेल्प करते हैं। और किस्मत क्या करेगी ये पहले समझ लीजिए। किस्मत आपके पीछे आ जाएगी, उठेगी बेड पर से, सो रही है ना तो बेड पर से उठेगी, घूम के आपके पीछे आएगी, आपके कमर पे हाथ रखेगी और धक्का लगाना शुरू। अब यहां पर जब वो धक्का लगाना शुरू करेगी तो ध्यान रखें कि आप जिस दिशा में जाएंगे किस्मत उस दिशा में ले जाएगी। पहाड़ से कूदने वाली दिशा में जाएंगे तो वहां ले जाके किस्मत कुदा देगी। अगर आप सक्सेस होने की दिशा में जाएंगे तो किस्मत ले जाके सक्सेस करा देगी। किस्मत यही करती है, अच्छे को अच्छा बुरे को बुरा बना देती है। इसीलिए कभी-कभी जब बुरे लोगों की किस्मत बहुत अच्छी होती है तो वो और बुरे बन जाते हैं, और घटिया और नीच बन जाते हैं। और जब अच्छे लोगों की किस्मत अच्छी होती है तो वो और अच्छे और विनम्र और महान बन जाते हैं। इसमें उनका दोष नहीं होता उतना, उनकी किस्मत एक्चुअली उनका दोष होता है, उनकी किस्मत का दोष नहीं होता, उल्टा बोल रहा था। तो किस्मत तो बिल्कुल इनोसेंट है। तो आपकी भी जब किस्मत जग जाएगी, आपका भाग्य जब जग जाएगा तो चीजें वहीं से परिवर्तित होना शुरू होंगी, चीजें अच्छी हो जाएंगी। और वो समय होगा जब आपकी जो सारी समस्याएं उस पार जो खड़ी थी, अभी आपने खड़ा किया था ना थोड़ी देर पहले, वो वहीं से डिस्ट्रॉय होनी शुरू होंगी, खत्म होनी शुरू होंगी, एक के बाद एक। आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये खत्म कैसे हो रही है, वो अपने आप खत्म होंगी और आपको बड़ा मजा आएगा इसमें। तो पाइल नंबर थ्री, छोटी सी बात आपके लिए बताई, बहुत लंबी रीडिंग आपके लिए नहीं कर रहा हूं, लेकिन इसमें जो गहराई है उसको समझने की कोशिश करें। और अगर कहीं पर कोई कंफ्यूजन आपके पास रह गई है, आपको कोई भी चीज समझ में नहीं आई, वैसे मैं बहुत क्लियर बोलता हूं और कई लोगों ने मुझे अप्रिशिएट किया है, थैंक यू, आप लोगों ने अप्रिशिएट किया कि मैं बहुत क्लियर रीडिंग करता हूं। अगर कहीं पर कुछ कंफ्यूजन है तो रीडिंग को दोबारा से सुन लें, दोबारा सुनेंगे तो चीजें और क्लियर हो जाएंगी। और प्लीज अपनी सोई ही किस्मत को जगाएं, उसे सोता छोड़ देंगे तो वो, मैं देखूं कब तक सोएगी, अपने आप जागेगी या नहीं जागेगी आपके लिए। हो सकता है आप ये भी जानना चाहें, मैं भी जानना चाहूंगा, ठीक है। अगर आप अपनी किस्मत को सोता हुआ छोड़ देंगे तो अगले कुछ सालों में यह होगा कि आप एक ऐसा समझौता कर लेंगे कि इसी में खुश रहेंगे, इसी में खुशियां ढूंढ लेंगे। जैसे बहुत कम में कहते हैं ना, बहुत कम में प्रसन्न रहिए, तो आपका माइंड वो हो जाएगा, माइंड मतलब कुंद हो जाएगा, कुंद मीन्स कम हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, मतलब दिमाग कम नहीं होगा, आपकी सोच कमतर होती चली जाएगी और आप अपने आप को आगे निकालने के बारे में, सक्सेस होने के बारे में बिल्कुल सोचना छोड़ देंगे और एकदम लेजी मोड में आकर के सोचेंगे बस भैया अब जो चल रहा है जिंदगी में वही चलता रहे, बस इतना ही काफी, और वही चलता रहेगा, आप कुछ कर नहीं पाएंगे आगे। तो वो ना करें, अपनी सोई हुई किस्मत को जगाएं, अपने आप को इन्वॉल्व करें। जो मैंने बताया, कंफ्यूजन हो तो दोबारा सुने, आपको इसमें हेल्प मिल जाएगी। पाइल नंबर थ्री आपके लिए आज की रीडिंग को मैं यहीं क्लोज करूंगा।
आपके लिए रीडिंग करके काफ़ी मजा आया मुझे, थोड़ी सी क्रिटिकल थी बट आराम से जो कार्ड्स ने बताया वो मैंने आपको बता दिया। और हाँ, एक बात और, अगर आप मेरे साथ अपना पर्सनल टैरो सेशन चाहते हैं, पर्सनल रीडिंग करवाना चाहते हैं किसी भी टॉपिक पर, मैं हर टॉपिक पर रीडिंग करता हूं क्योंकि मेरे पास 18 इयर्स का अच्छा खासा प्रोफेशनल एक्सपीरियंस रहा है। तो आप जो स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर आ रहा है इसके ऊपर आप व्हाट्सएप करें, मेरी टीम के साथ कोऑर्डिनेट करें, वे सेशन बुक कैसे होगा इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे, सेशन बुक करेंगे, शेड्यूल कर देंगे और तब मैं आपको कॉल करूंगा और आपके साथ बातचीत करूंगा, आपके लिए रीड करूंगा। तो आज के वीडियो को यहीं क्लोज करते हैं। अगले वीडियो में पाइल नंबर थ्री आपसे फिर मुलाकात होगी। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Okay, bye bye.